हाय एवरीवन, मैं हूं अंशु और स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं एकदम हलवाई जैसे खस्ता और क्रिस्पी समोसे बनाने की ऐसी सीक्रेट रेसिपी जिससे कि ना तो समोसे ज़्यादा तेल सोखेंगे, ना ही बहुत जल्दी से मुलायम पड़ेंगे और पहली ही बार में एकदम परफेक्ट समोसे आपके घर में बनेंगे। तो आगे वीडियो में मैं आपको बताऊंगी खूब सारे टिप्स एंड ट्रिक्स जिससे कि आपके समोसे एकदम मार्केट जैसे बनेंगे। तो समोसे बनाने के लिए सबसे पहले हम ले लेंगे एक बर्तन और इसमें डालेंगे हम डेढ़ कप मैदा। तो अगर ग्राम्स में बताऊं तो यह 250 ग्राम मैदा है। अब हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे, एक चम्मच हम इसमें अजवाइन डाल देंगे। तो इन्हें डाल करके हम थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। समोसे को एकदम खस्तेदार और क्रिस्पी बनाने के लिए जो सबसे ज़रूरी चीज़ हो तो वो होती है इसमें मोइन, मतलब कि अभी हम इसमें डालेंगे ऑयल। तो यहाँ हम डालेंगे इसमें one fourth cup cooking oil. तो मैं यूज़ कर रही हूँ यह रिफाइंड ऑयल का, आप चाहे तो इसमें घी भी डाल सकते हैं। ऑयल को डालने के बाद में इसको अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे। दोनों हाथों की हेल्प से आप इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लें। तो इसको अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद में अभी हम इसको हाथ से इस तरह मुट्ठी बना करके देखेंगे। तो हल्के हाथ से करना है हमें। तो ये मैदा जो है अच्छे से बंध रही है, तो इसका मतलब जो मोइन हमने डाला है वो एकदम परफेक्ट है। तो ये हमने जो मोइन डाला है वो परफेक्ट है या नहीं, ये जानने का सबसे बेस्ट तरीका है। तो अभी हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसका एक टाइट आटा गूंथ करके तैयार कर लेंगे। तो दूसरी जो ज़रूरी टिप है वो है सख्त आटा। अगर हम इसका मुलायम आटा लगाएंगे तो जो हमारे समोसे हैं वो सिकने के एक दो घंटे बाद ही सॉफ्ट हो जाएंगे। अगर बहुत ज़्यादा टाइट आटा लगा लेंगे तो, तो फिर हमें बेलने में प्रॉब्लम होगी। तो ये देखिए, यहाँ आप देख सकते हैं कि हमें कुछ इस तरह का आटा लगाना है। तो अभी हम इसको ढक करके 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे रेस्ट पर, जिससे कि जो हमारा डो है वो अच्छी तरह से सेट हो जाए। तो तब तक हम समोसे के लिए फिलिंग तैयार करेंगे। तो यहाँ मैंने लिया है पनीर और उसको इस तरह छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है। तो अभी हम इस पर डाल देंगे थोड़ा सा नमक, थोड़ा जीरा पाउडर और थोड़ी सी लाल मिर्च, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे। उसके बाद में गैस पर रख लेंगे हम एक फ्राई पैन, उसमें हम डाल देंगे दो चम्मच ऑयल। तो ऑयल जब थोड़ा सा गर्म हो जाएगा फिर हम उसमें डाल देंगे पनीर के पीसेस जिन पर हमने अभी मसाला लगाया था। तो डालने के बाद में इनको कर लेंगे हम अच्छे से फ्राई। सभी तरफ से इसको पलट करके अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, शेयर करें अपने family एंड फ्रेंड्स के साथ और इसी तरह की रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो इनको फ्राई करने के बाद में निकाल लेंगे एक प्लेट में। फिर जो इसमें ऑयल बचा हुआ है उसी में हम एक चम्मच ऑयल और डाल लेंगे। तो इसको थोड़ा सा गर्म होने देंगे। फिर हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच जीरा, एक चम्मच ही हम इसमें डाल देंगे क्रश किया हुआ धनिया। तो साबुत धनिया को मैंने यहाँ हल्का दरदरा सा पीस लिया है। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी हरी मिर्ची कट करके। मिर्च डालने के बाद में इसमें डालेंगे बॉईल किए हुए आलू। तो आलू डाल करके इनको हल्का सा चला देंगे। फिर हम इसमें डालेंगे बॉईल किए हुए मटर। टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डाल देंगे। एक से डेढ़ चम्मच हम इसमें डाल देंगे जीरा पाउडर। एक चम्मच भर के हम इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च। एक चम्मच हम इसमें डाल देंगे चाट मसाला।
आधा चम्मच इसमें डाल देंगे गरम मसाला। थोड़ी सी हम डाल देंगे कसूरी मेथी को हाथ से इस तरह रब करके। और थोड़ा सा मैं इसमें डाल रही हूँ लाल मिर्च का पाउडर। तो मिर्ची आप इसमें अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, जैसा भी खाना आप पसंद करते हो। तो मैं यहाँ इनको थोड़े स्पाइसी बना रही हूँ। तो सभी मसाले डालने के बाद में अभी हम इसको कर लेंगे अच्छे से मिक्स। तो इसको अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद तो इसको अभी हम तीन से चार मिनट के लिए चलाते हुए अच्छी तरह से भून लेंगे, जिससे कि इसके अंदर जितना भी मॉइस्चर है वो सब ख़त्म हो जाए। तो ये बहुत ज़रूरी स्टेप है, क्योंकि ज़्यादातर लोगों की शिकायत होती है कि समोसे सिकने के कुछ देर बाद ही सॉफ्ट हो जाते हैं, तो वो इसी वजह से होते हैं क्योंकि हम उसकी स्टफिंग को अच्छी तरह से नहीं भूनते हैं, इसमें आलूओं में रह जाता है मॉइस्चर, जिससे कि समोसे सिकने के थोड़ी देर बाद ही सॉफ्ट हो जाते हैं। तो आलूओं में से मॉइस्चर ख़त्म करना बहुत ज़रूरी है, जिससे कि आपके समोसे लंबे समय तक क्रिस्पी बने रहेंगे। तो ये हमारी समोसे के लिए बहुत ही टेस्टी सी स्टफिंग रेडी है। तो अभी हम चेक कर लेते हैं डो। तो अभी आटे को ना हम थोड़ा सा मसल लेंगे हाथ से, जिससे कि वो और अच्छी तरह से स्मूथ हो जाए। तो ये देखिए डो एकदम स्मूथ हो गया है। अभी हम क्या करेंगे कि इसमें से थोड़ा सा आटा ले लेंगे और उसकी इस तरह से बॉल्स बना लेंगे। कमेंट भी कर दिया करो गाइज, जैसे कि पता तो चले कि आपको ये रेसिपी अच्छी लग भी रही है या नहीं। उसके बाद में हम इसको लंबा बेल लेंगे। तो इसको राउंड शेप में ना बेल करके थोड़ा सा लंबाई में हमें बेलना है। तो बेलते वक्त अगर आप चाहें तो इस पर थोड़ा सूखा मैदा लगा करके भी बेल सकते हैं। तो इसको बेल लेने के बाद में अभी हम एक चाकू की हेल्प से इसको बीच में से कट कर देंगे। एक में से दो समोसे बनने हैं। तो अभी हम इसके एक पार्ट को इस तरह से उठा लेंगे और जिस तरफ से हमने इसमें कट लगाया है ना, फिर एक कॉर्नर को उठा करके हम इस तरह अंगूठे पर रखेंगे और इस पर अच्छी तरह से इसके ऊपर हम लगा देंगे पानी। पानी लगाने के बाद में दूसरे कॉर्नर को हम उठा करके इसके ऊपर रख देंगे और फिर हम इसको अच्छी तरह से प्रेस करते हुए सील कर देंगे। ये देखिए कुछ इस तरह से कोन बना लेंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे स्टफिंग। तो स्टफिंग डालने के बाद में उसको अंदर की तरफ थोड़ा सा प्रेस कर देंगे। फिर इसके बीच में मैं रख रही हूँ एक पनीर क्यूब। तो ये ऑप्शनल है, अगर आप रखना चाहते तो रख सकते हैं, नहीं तो आप स्किप कर सकते हैं। और ऊपर से हम इसमें डाल देंगे थोड़ी और स्टफिंग। तो अच्छे से समोसे के अंदर स्टफिंग भरनी है। तो स्टफिंग हम इसमें डाल लेंगे अच्छे से। बस ध्यान रखना है कि सील करते वक्त आलू है ना वो बीच में ना आए, तो अच्छे से सील हो जाए। और फिर हम इसके चारों तरफ लगा देंगे पानी। पानी लगाने के बाद में दोनों हाथों से हम इसको अच्छी तरह से सील कर देंगे, जिससे कि ये सेकते वक्त बिल्कुल भी नहीं फटेंगे। तो ये देखिए हमारा समोसा रेडी है फ्राई होने के लिए। तो इसी तरह से हम अपने सभी समोसे बना करके पहले रेडी कर लेंगे, उसके बाद हम इनको फ्राई करेंगे। तो चलिए फटाफट से एक और समोसा बनाते हैं। तो सबसे पहले हम इसको पानी लगा करके सील कर लेंगे। इस तो इसको एक कोन की शेप दे देंगे। तो इसका कोन बनाने के बाद में इसको हम इस तरह से पकड़ लेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे स्टफिंग। बीच में हम रख देंगे एक पनीर क्यूब। उसके बाद ऊपर से और थोड़ी स्टफिंग रखेंगे। तो स्टफिंग को अंदर की तरफ प्रेस करते हुए अच्छे से सेट कर देंगे। उसके बाद में हम इसके चारों तरफ पानी लगा लेंगे।
अच्छे से पानी लगा करके इसको सील कर लेंगे दोनों हाथों से इस तरह प्रेस करते हुए। तो ये लीजिए तैयार है हमारा एक और समोसा। तो अभी हम चलते हैं इनको फ्राई करने के लिए। तो फ्राई करने के लिए हम मैंने एक कढ़ाई में ऑयल गर्म होने रख दिया था पहले ही। तो अभी हम समोसों को एक एक करके ऑयल में डाल देंगे। तो समोसे को तलने के लिए जो हमें ऑयल गर्म करना है ना, वो बहुत ज़्यादा तेज़ गर्म नहीं करना है स्टार्टिंग में। तो इसको एकदम से ठंडा भी नहीं रखना है और बहुत ज़्यादा तेज़ गर्म भी नहीं करना है, एकदम मीडियम सा हमें गर्म कर लेना है। अगर ज़्यादा गर्म हो जाएगा तो फिर क्या है ना कि समोसे ऊपर ऊपर से ब्राउन हो जाएंगे और अंदर से वह कच्चे रह जाएंगे और ना ही वह क्रिस्पी बनेंगे। तो समोसों को सेकते वक्त गैस का फ्लेम लो या फिर मीडियम रखना है, जिससे कि समोसे अंदर तक अच्छी तरह से सिक जाएंगे, काफ़ी लंबे समय तक क्रिस्पी भी रहेंगे। तो यह हमारे समोसे अच्छी तरह से सिक गए हैं। अभी हम इनको निकाल लेंगे एक प्लेट में और बाकी समोसों को भी हम इसी तरह सेक लेंगे। तो ये लीजिए तैयार हैं हमारे बहुत ही टेस्टी से समोसे। तो अभी मैं दिखाती हूँ आपको एक समोसे को तोड़ करके कि ये कितने खस्ता, क्रिस्पी और मज़ेदार बने हैं। देखते ही करेगा ना खाने का मन। तो ये देखिए लग रहे हैं ना एकदम टेम्पटिंग, आ रहा है ना मुंह में पानी। तो चलिए अभी हम चलते हैं इनको सर्व करने के प्रोसेस में। तो यहाँ मैंने लिया एक सर्विंग प्लेट, इसमें दो समोसों को मैंने इस तरह तोड़ करके रख लिया है। तो इसके ऊपर अभी हम डालेंगे बारीक कटी हुई प्याज, ऑप्शनल है, अगर नहीं खाते तो स्किप कर सकते हैं। ऊपर से मैं इसमें डाल रही हूँ spicy and tasty green chutney. तो चटनी बनाने की रेसिपी मैं ब्रेड पकौड़े वाली वीडियो में ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ, लिंक मैं दे दूँगी आई बटन पे। फिर हम डालेंगे इस पर इमली की खट्टी मीठी चटनी। तो इस चटनी की भी रेसिपी मैं अलग से शेयर कर चुकी हूँ, अगर आप देखना चाहते हैं तो लिंक मैं दे दूँगी आई बटन पे। तो ऊपर से मैं डाल रही हूँ इसमें थोड़ी सी नमकीन। तो ये लीजिए तैयार है हमारे गर्मा गर्म बहुत ही ज़्यादा टेस्टी समोसे। तो इस तरह से एक बार समोसे ज़रूर बनाएं। I hope कि आप सबको बहुत पसंद आएंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe my channel. Thank you for watching.